अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। तो हमारा जो न्यू कोर्स स्टार्ट हो रहा है वो है animaldiversity 2, ठीक है। उसका जो फर्स्ट चैप्टर है वो है Echinoderms। अब Echinoderms में जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं वो है evolutionary perspective, और हम ये जो कोर्स पढ़ रहे हैं according to Miller and Harley book पढ़ रहे हैं, उसमें आई थिंक चैप्टर 16 है, ठीक है। तो उधर से आपने इसको करना है। डिफरेंट एडिशंस में चैप्टर के नाम डिफरेंट होते हैं, लेकिन Echinoderms वाला चैप्टर बस आपने उधर से पढ़ना है, ठीक है। तो पहला है evolutionary perspective, जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है कि मतलब किस निगाह से zoologist या साइंटिस्ट देखते हैं कि किस तरह से एवोल्यूशन हुई है Echinoderms की। तो कह रहे हैं कि जो एंशिएंट Echinoderms थे, मतलब जो पुराने कदीम Echinoderms थे, तो वो क्या करते थे, वो हमेशा फॉर एग्जांपल लेट सपोज ये कोई भी इकाइनोडर्म है तो ये किसी सबस्ट्रेट के साथ अटैच रहते थे। ये सबस्ट्रेट हो गया, ये इकाइनोडर्म हो गया, ठीक है। तो जो पुराने एंशिएंट, अ, Echinoderms थे वो सबस्ट्रेट के साथ अटैच रहते थे। दूसरा ये कि एक तो ये आपको पता होगा कि वाटर में रहते हैं, ठीक है, ये वाटर में रहते हैं, ये वाटर है लेट सपोज, तो इसमें फूड के पार्टिकल्स इस तरह से सस्पेंडेड फॉर्म में होते हैं, सस्पेंडेड फूड पार्टिकल्स। तो कहते हैं कि जो एंशिएंट Echinoderms होते थे ना, वो इसी सस्पेंडेड फूड पार्टिकल्स को खाते थे, और जो सस्पेंडेड फूड पार्टिकल्स को खाते हैं जो animals, उसको कहते हैं सस्पेंशन फीडर्स। तो जो एंशिएंट Echinoderms थे वो सस्पेंशन फीडर थे और सबस्ट्रेट के साथ अटैच रहते थे। यही कैरेक्टरिस्टिक आजकल के Echinoderms में भी ये दोनों कैरेक्टर्स मौजूद हैं। अब मैं आपको दिखाऊंगी कुछ एग्जांपल्स के Echinoderms में कौन-कौन से animals आते हैं। सी स्टार्स आते हैं, सी अर्चिन्स आते हैं, इसके अलावा सैंड डॉलर है, सी ककम्बर है। अब इन सबको आप देख लें ताकि आपको अच्छे से याद रहे कि कौन-कौन से animals हैं, ठीक है। तो पहला ये है आपके पास सी स्टार, जिसको आप स्टार फिश भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद है सैंड डॉलर। ये सारे के सारे इकाइनोडर्म animals के एग्जाम्पल, ये देख लीजिए, ये सैंड डॉलर है, ठीक है। इसके अलावा ये सी अर्चिन्स है आपके पास, अर्चिन्स, ठीक है। स्पाइनी सा स्ट्रक्चर जो इसका है, कलरफुल है, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में अवेलेबल है। इसके बाद है सी ककम्बर, ये सी ककम्बर है, ठीक है। सो ये कुछ मैंने इकाइनोडर्म के आपको एग्जांपल्स दिखा दी। अब आते हैं टॉपिक की तरफ, ठीक है।
अब कह रहे हैं कि ये जो Echinoderms है ना, इनका नंबर डे बाय डे कम हुए जा रहा है, डे बाय डे ये डिक्लाइनिंग की तरफ जा रहे हैं, मतलब ये एक्सटिंक्ट हो रहे हैं। एक्सटिंक्ट का क्या मतलब कि कोई स्पीशीज थी पुराने ज़माने में मौजूद थी जैसे डायनासोर्स, लेकिन अभी वो ख़त्म हो गए। तो जब कोई चीज़ दुनिया से ख़त्म हो जाती है, कोई एनिमल स्पीशीज, तो उसे हम एक्सटिंक्ट कहते हैं। इस तरह Echinoderms का number day by day decrease हो रहा है। कहते हैं कि एस्टिमेट के मुताबिक 12 से लेके 18 क्लासेस जो है ना इकाइनोडर्म की, वो अभी तक एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। ठीक है, 12 से लेके 18 क्लासेस Echinoderms की एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। ठीक है, और जो लिविंग Echinoderms है उनकी इतनी कोई मेजर इंपॉर्टेंस नहीं है, काफ़ी माइनर इंपॉर्टेंस है उसकी। अच्छा, इसके अलावा बायोटा किसे कहते हैं? बायोटा कहते हैं जब जो भी लिविंग पार्ट होता है किसी भी इकोसिस्टम का, किसी भी एनवायरनमेंट का, तो कह रहे हैं कि मरीन इकोसिस्टम में जितना भी बायोटा है उसका थ्री मेजर क्लासेस हैं Echinoderms की, उन्होंने मरीन इकोसिस्टम का मेजर बायोटा सारा का सारा इन्हीं थ्री क्लासेस ने बना, बनाया हुआ है। मतलब थ्री क्लासेस जो है ना Echinoderms की, ज़्यादातर समंदर में वही animals मौजूद होंगे, ज़्यादातर जितने भी लिविंग पार्ट है समंदर का वो इन्हीं थ्री क्लासेस ने बनाया है Echinoderms का। ठीक है, अब इसके बाद कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं Echinoderms की, वो पढ़ लेते हैं। सबसे पहला कैरेक्टर इनका ये है कि इनका कैलकेरियस एंडोस्केलेटन होगा। एंडोस्केलेटन क्या होते हैं? वो स्केलेटन जो कि स्किन वगैरह के अंदर, ऑर्गेनिज्म के अंदर मौजूद होते हैं। एक्सोस्केलेटन जैसे हमने पढ़ा था आर्थ्रोपोड्स वगैरह में, तो वो उनकी बॉडी के बाहर था इसलिए एक्सो था, और ये इन बॉडी के अंदर है तो एंडोस्केलेटन है। तो कैलकेरियस एंडोस्केलेटन होगा, मतलब कैल्शियम से बना हुआ स्केलेटन है, इनकी बॉडी में मौजूद होगा, बिल्कुल ऑजिकल्स के फॉर्म में होगा। ऑजिकल्स क्या होते हैं? जो एयर में छोटे छोटे से थ्री बोन्स है उनको ऑजिकल्स कहते हैं, तो ये ऑजिकल्स के फॉर्म में होगा। और ये एंडोस्केलेटन बनता कौन से मीजो, कौन से उससे है, लेयर से है, एम्ब्रियोनिक लेयर से। तो ये जो है तो बनता है मीजोडर्मल टिश्यू से। जो मीजोडर्मल टिश्यू है ना उसी से बनता है ये कैलकेरियस एंडोस्केलेटन। अब इसके बाद दूसरा कैरेक्टर क्या है, इनकी जो है तो पेंटा रेडियल सिमेट्री होती है, पेंटा रेडियल सिमेट्री। अब पेंटा रेडियल सिमेट्री का क्या मतलब है कि ये फॉर एग्जांपल एनिमल है, मेरे पास स्टार फिश है, तो ये देख ले, ये इसका हो गया ओरल सरफेस, मतलब माउथ का सरफेस, ये यही एनिमल इसका मैं फ्रंट दिखा रही हूँ। और मैंने अभी इसी स्टार फिश को उल्टा कर दिया तो ये इसका एनस साइड है, एब ओरल सरफेस। ओरल सरफेस मतलब जो माउथ का पोर्शन है, एब ओरल सरफेस जो एनस का पोर्शन है। तो इसके जो फ्रंट है मतलब इसका डोर्सल वेंट्रल फ्रंट और बैक दोनों साइड से इसकी बॉडी की ज्योमेट्री ऐसी होगी कि ये फाइव में अरेंज हुआ होगा, फाइव साइड्स में। देखें इस तरह से ये फाइव साइड्स में अरेंज हुआ है दोनों साइड से। तो जब कोई भी ऑर्गेनिज्म फाइव साइड्स में डिवाइड हो सके, फाइव साइड्स में उसकी बॉडी की सिमेट्री हो, तो उसे हम पेंटा रेडियल सिमेट्री कहते हैं। अब एक और बात, इनका थर्ड कैरेक्टर क्या है कि इनके जो एडल्ट्स हैं उनकी तो पेंटा रेडियल सिमेट्री है, लेकिन जो इनके लार्वल फॉर्म्स होते हैं उनकी होती है बायलैटरल सिमेट्री। बायलैटरल सिमेट्री का मतलब है कि ऑर्गेनिज्म टू इक्वल पार्ट्स में, लेट सपोज ये लार्वा है और इसको मैं टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर सकती हूँ, वो दोनों एक दूसरे के एग्जैक्टली मिरर इमेजेस होंगे। तो लार्वा डिवाइड होता है बायलैटरल सिमेट्री से और जो एडल्ट्स होते हैं इकाइनोडर्म्स के वो पेंटारेडियल सिमेट्री शो करते हैं। ठीक है, अब इनमें इनका थर्ड कैरेक्टर है कि इनमें वाटर वस्कुलर सिस्टम मौजूद है। ठीक है, वाटर वस्कुलर सिस्टम इनमें मौजूद है जिसे स्पॉन्जेस में मौजूद था। ठीक है, और वाटर वस्कुलर सिस्टम में क्या होता है कि इनकी बॉडी में कैनाल्स हैं और उन कैनाल्स को क्या किया, वाटर ने फिल किया। डेफिनेटली वाटर वस्कुलर सिस्टम है तो उनकी बॉडी में कैनाल्स होंगे, उन कैनाल्स को वाटर ने फिल किया होगा। ठीक है, उसके बाद क्या होता है कि यही जो वाटर वस्कुलर सिस्टम है ये इनको लोकोमोशन में भी हेल्प देता है, मतलब इनकी बॉडी जब मूवमेंट करती है उसमें इस, इनको हेल्प देता है। लोकोमोशन के अलावा इनको किसी भी सरफेस के साथ अटैचमेंट में और उसके अलावा फीडिंग में, जब ये किसी चीज़ को खाते हैं उसमें भी इनको यही वाटर वस्कुलर सिस्टम हेल्प देता है। ये हो गए इसके तीन कैरेक्टरिस्टिक। इसके बाद है फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक कि इनका जो कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है ना वो बाद में जाके रिड्यूस हो जाता है। पहले होता है कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम, लेकिन बाद में जाके रिड्यूस हो जाता है। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम मतलब जो माउथ से स्टार्ट हो, एनस पे एंड हो और उसमें सारे के सारे डाइजेस्टिव ऑर्गन्स मौजूद हो, लेकिन इनमें सारे के सारे डाइजेस्टिव ऑर्गन्स मौजूद नहीं होंगे तो इनका कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं है। ठीक है, उसके बाद फिफ्थ कैरेक्टर है कि इनमें हीमल सिस्टम मौजूद है, मतलब इनमें ब्लड है। ठीक है, हीम का मतलब ब्लड, ऐसा पिगमेंट जो कि ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी हो, तो इनमें भी मतलब बॉडी फ्लूइड मौजूद है, ब्लड इनमें मौजूद है, तो इनका हीमल सिस्टम है। अब इसके बाद नेक्स्ट सिक्स पॉइंट है आपके पास, जो सिक्स कैरेक्टरिस्टिक है वो animals इकाइनोडर्म होंगे जिनमें ये छठा कैरेक्टर भी मौजूद होगा कि इनमें सिलोमिक कैविटीज़ मौजूद हैं, मतलब इनकी बॉडी में कैविटीज़ मौजूद हैं। ठीक है, ट्रू बॉडी कैविटीज़ इनमें मौजूद हैं। ठीक है, इसके बाद इनके नर्वस सिस्टम पे जाएं कि नर्वस सिस्टम इनका किस तरह से होगा, तो इनका जो नर्वस सिस्टम है वो नर्व नेट की फॉर्म में होगा। ठीक है, यानी नर्व्स ने इस तरह से एक नेट बनाई होगी। ठीक है, इसके अलावा एक नर्व रिंग होगी। ठीक है, और उसके अलावा रेडियल नर्व्स होंगे, इस तरह से रेडियल नर्व्स होंगे। तो ये था, ये थे इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक और उसका एवोल्यूशनरी perspective. अब हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं कि जो इकाइनोडर्म है इसका बाकी animals के साथ क्या रिलेशनशिप है। ठीक है, इकाइनोडर्म का रिलेशन विद अदर animals.
तो देखें, एक तो ये कि Echinoderms जो है ना, इनमें ड्यूट्रोसोम मौजूद है, ठीक है। तो ड्यूट्रोसोम की प्रेजेंस की वजह से Echinoderms को कहते हैं कि ये हेमिकोर्डेट, Echinoderms जो है तो हेमिकोर्डेटा, हेमिकोर्डेटा क्लास हम पढ़ेंगे, और कॉर्डेटा जो क्लास है ना, इन दोनों के और Echinoderms के, मतलब इन तीनों का सेम एंसेस्टर था। क्यों कह रहे हैं कि इन सब का सेम एंसेस्टर था, इन सब का सेम ही आ, मतलब एवोल्यूशन एक ही एंसेस्टर से हुई है, क्योंकि इनमें ड्यूट्रोसोम प्रेजेंट है, ये इन तीनों क्लासेस में प्रेजेंट था। इसके अलावा इनमें कुछ और भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिसकी बेसिस पे कहते हैं कि इन तीनों के एक ही एंसेस्टर था। एक तो इनमें एनस मौजूद है, सीलोम मौजूद है, इसके अलावा इनमें एम्ब्रियोनिक गट ट्रैक मौजूद है, ठीक है। इसके अलावा इनमें रेडियल क्लेविएज होती है, मतलब इनका जो लार्वा होता है ना उसमें रेडियल क्लेविएज होती है। इसलिए इन सारी कैरेक्टर्स के बेसिस पे हम कहते हैं कि Echinoderms का, हेमिकोर्डेटा का और कॉर्डेटा का सबका सेम एंसेस्टर था, ठीक है। अब कहते हैं कि ऐसा हमें कोई भी फॉसिल रिकॉर्ड नहीं मिला कि जिससे हमें पता चले कि इसके कोई भी कॉमन एंसेस्टर थे डिप्लोब्लास्टिक या ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म के साथ। तो डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है। जितने भी फॉसिल रिकॉर्ड्स मिले हैं उसमें ये नहीं शो किया गया कि इसके जो है इन Echinoderms के डिप्लोब्लास्टिक या ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म के साथ कोई भी कंसर्न है या सिमिलर इसकी एंसेस्ट्री है, कोई इनका सिमिलर एंसेस्टर नहीं है। अब कह रहे हैं कि Echinoderms के जो एडल्ट्स होते हैं वो रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं। जो एडल्ट होंगे वो होंगे रेडियली सिमेट्रिकल। तो रेडियली सिमेट्रिकल की बेसिस पे ये कहते हैं कि इसका मतलब ये हुआ कि ये बाई कि इनके जो एंसेस्टर थे वो बायलेटरली सिमेट्रिकल थे।
ठीक है? Echinoderms के जो एडल्ट होते हैं वो रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं, जो इनके तो इससे ये ज़ाहिर हुआ कि इनके जो एंसेस्टर्स थे वो बायलेटरली सिमेट्रिकल ऑर्गेनिजम्स थे। ठीक है? इसके अलावा कुछ एविडेंसेस मिले हैं जिन्होंने रिलेशनशिप शो की है कि इनके जो लार्वल स्टेजेस होते हैं वो बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं। अब इनके लार्वल स्टेजेस जो हैं Echinoderms के, वो भी बायलेटरली सिमेट्रिकल हैं। तो इससे भी हमें पता चलता है कि इनके एंसेस्टर्स क्या थे, बायलेटरली सिमेट्रिकल थे। ठीक है? अच्छा, अब जो फॉर्म्स एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, मतलब हमने पढ़ा ना स्टार्ट में कि इसकी कितनी क्लासेस है, 12 टू 18 क्लासेस इसकी एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। तो कह रहे हैं कि जो इसकी एक्सटिंक्ट क्लासेस हैं उनमें से किसी की भी रेडियल सिमेट्री नहीं थी। जितने भी क्लासेस एक्सटिंक्ट हो चुके हैं इनमें से, उनमें से किसी की भी रेडियल सिमेट्री थी ही नहीं। तो मतलब क्या हुआ कि इनके बायलेटरली सिमेट्रिकल एंसेस्टर्स थे, लेकिन अभी करंटली इनकी रेडियल सिमेट्री है और इनके लार्वा की भी बायलेटरल सिमेट्री है। तो इससे हमें पता चला कि इनके बायलेटरली सिमेट्रिकल ऑर्गेनिज्म जो थे इनके एंसेस्टर थे। इसके अलावा इनके जो एंसेस्टर्स थे इनके हेमिकॉर्डेटा के और कॉर्डेटा के सबके सेम एंसेस्टर थे। तो ये था आपका आज का टॉपिक, और इसको अच्छे से समझ लें। जहाँ पर भी समझ ना आए तो फिर कमेंट्स में पूछ लें।